आज हम बात कर रहे हैं हमारे सॉल्यूशन चैप्टर NCERT EXERCISE का क्वेश्चन नंबर 2.27। बच्चों ये क्वेश्चन सॉल्यूशन चैप्टर का है, मतलब सॉल्यूशन चैप्टर में दिया है, लेकिन रियल में ये चैप्टर बिलोंग करता है क्लास 11th के आयोनिक इक्विलिब्रियम चैप्टर से। That means ये बिलोंग करेगा कहाँ से? आयोनिक इक्विलिब्रियम। लेकिन क्वेश्चन कहाँ दे दिया है? सॉल्यूशन चैप्टर में। इस वजह से ज़्यादातर बच्चे कंफ्यूज होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे होगा ये क्वेश्चन। आपको बोला है if the solubility product of CuS, solubility product को हम लोग लिखते हैं हमेशा KSP, और ये हमें दिया हुआ है सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस सिक्सटीन। और हमसे क्या बोला है? हमसे बोला है कि आपको MAXIMUM MOLARITY बतानी है। क्या बताना है? MAXIMUM MOLARITY बतानी है CuS की एक्वस सॉल्यूशन में। मोलैरिटी मैक्सिमम बतानी है, मतलब कितना CuS dissolve हो चुका है वाटर में या सॉल्युबल हो चुका है वाटर में। तो देखते हैं कितना सॉल्युबल हुआ है। हमारे पास है CuS। जैसे ही हम लोग CuS solid को वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो ये बनाएगा Cu2 positive aqueous ion plus S2 negative aqueous ion. इसने दो तरह के आयन बना दिए। At instant of time t equals to zero पे हम इसका कंसंट्रेशन मान रहे हैं 1 और इसका कंसंट्रेशन मान रहे हैं 0 और 0, क्योंकि स्टार्टिंग में तो कुछ चीज़ हुई नहीं थी, स्टार्टिंग में सिर्फ रिएक्टेंट था। At instant of time t पर 1 में से माइनस होगा S और यहाँ पे क्या बनेगा S और S। What is S? S is solubility. What is S? S is solubility. इसका मतलब 1 माइनस एस का क्या मतलब है कि 1 में से जो कंसंट्रेशन आपने 1 लिया था उसमें से कितना CuS soluble हो गया है, दिस इज एस। तो 1 माइनस एस का मतलब क्या है कि 1 में से कितना CuS water में सॉल्युबल हो गया है, और यही क्या है हमारी SOLUBILITY है। अब अगर मैं यहाँ पर इक्विलिब्रियम है तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिखूंगा, लेकिन SOLUBILITY के लिख, लिए लिख रहा हूँ तो उसको लिखता हूँ KSP, यानी SOLUBILITY PRODUCT इक्वल्स टू, और SOLUBILITY कांस्टेंट जब भी होता है तो उसका फॉर्मूला क्या होता है? Concentration of product ion upon concentration of reactant ion. लेकिन देखो आपका रिएक्टेंट तो सॉलिड है, और रिएक्टेंट अगर सॉलिड है तो आप उसका कंसंट्रेशन नहीं लेते हो। That means आपका फॉर्मूला क्या बना? Concentration of product ion that, और यहाँ पे कंसंट्रेशन क्या है? SOLUBILITY. SOLUBILITY ही कंसंट्रेशन है और कंसंट्रेशन ही मोलैरिटी है। दोबारा सुनो, SOLUBILITY का मतलब क्या है कि कोई भी चीज़ कितनी सॉल्युबल हुई है उसका कितना कंसंट्रेशन सॉल्युबल हो गया, और कंसंट्रेशन का मतलब क्या होता है? इनडायरेक्टली मोलैरिटी होता है कि कितनी मोलैरिटी उसकी है, कितने मोल उसके डिसॉल्व हो गए।
इसका मतलब अगर आप SOLUBILITY निकाल लोगे तो क्या आप मोलैरिटी निकाल लोगे? SOLUBILITY निकलती ही मोलैरिटी आ जाएगी। तो देखो के एस पी की वैल्यू कितनी दी है, सिक्स इंटू टेन की power minus sixteen and S into S is S square, और solubility is equals to molarity. तो SOLUBILITY क्या हो जाएगी, रूट ऑफ सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस सिक्सटीन। और जैसे ही आप इसका रूट लोगे तो कितना आएगा, two point four five into ten की पावर माइनस एट मोलर, क्योंकि solubility is equals to molarity. यहाँ पे SOLUBILITY किसके इक्वल है, मोलैरिटी। तो ज़्यादातर बच्चे इस चीज़ में ही कंफ्यूज हो जाते हैं। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था, एकदम लल्लू सा क्वेश्चन था, बहुत आराम से कर लोगे। तो आज के लिए इतना ही, बाकी करेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में।